Hello दोस्तों, welcome back to the Phoenix Academy. और आज हम motion in straight line के अंदर लेके आए लेक्चर नंबर टू। तो लेक्चर नंबर टू में हम क्या कवर करने वाले हैं, equation of motion जो जो है uh, पांच equation of motion हमें यहाँ पे मिलेंगे, uh, वो सब हम कवर करेंगे और उसके बाद उस पर सॉल्व करेंगे बहुत सारे न्यूमेरिकल्स। यहाँ पे मैक्सिमम ऑनलाइन क्लासेस पे कोई भी इतने न्यूमेरिकल्स सॉल्व नहीं करके लेता, उतने न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करके लेने वाले हैं इसी क्लास के अंदर, ठीक है। और तो चलो चलते हैं इक्वेशंस की तरफ। तो मेनली हमारे पास इलेवेंथ के अंदर और ट्वेल्थ मतलब neet के सिलेबस में फाइव इक्वेशंस ऑफ motion होते हैं। तो उनमें जो पहला है वो है v is equals to u plus a t। यहाँ पे v मतलब क्या, फाइनल वेलोसिटी, और u मतलब क्या, इनिशियल वेलोसिटी। A होता है एसेलरेशन एंड t होता है टाइम पीरियड। तो ये इक्वेशन क्या करता है, आ, हमें आ, कोई भी एक आ, बाकी की क्वांटिटी दी जाती है और एक क्वांटिटी फाइंड करनी होती है। तो यहाँ क्या है, चेंज इन वेलोसिटी, मतलब ये v अगर ये u इस तरफ फाइनल वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी की तरफ जाएगा और उससे सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी, तो हमें मिलेगी change in velocity with respect to time. अगर हम डिफ्रेंसिएशन वगैरह के कंसिडर करेंगे तो हम एक बहुत ही डीप में लेक्चर लेंगे डिफ्रेंसिएशन के ऊपर, जो कि हमारा इस चैप्टर में लास्ट लेक्चर होगा, जिसके अंदर हम सभी डिफ्रेंशिएशन के प्रॉब्लम्स कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे equation of motion पे या फिर बाकी बेसिक पे डिफ्रेंशिएशन के क्वेश्चन है वो हम लास्ट के लेक्चर में कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये जो इक्वेशन है v is equal to u plus a t, ये कहाँ पे यूज हो सकता है, जब इसकी तीन कंडीशन दी है। जब ये तीन कंडीशन होगी तब हम इक्वेशन फर्स्ट जो है v is equal to u plus a t use कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले कौन सी कंडीशन होगी, जब initially body is at rest, after some time it gain some velocity. Initially body rest पे है, मतलब u क्या होगा, जीरो होगा, और उसके बाद सम टाइम के बाद मतलब आफ्टर टाइम t यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v हो जाएगी, ठीक है। तो इसका इक्वेशन क्या होगा उस वक्त, u तो जीरो होगा, तो इक्वेशन क्या होगा, v is equal to a t। तो ये एक इक्वेशन हो जाएगा इस कंडीशन में, तो ये इक्वेशन वैलिड है, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन क्या होगी, initially body is moving with some velocity, after some time comes to the rest. After some time comes to the rest मतलब फाइनल वेलोसिटी क्या है, जीरो है, और इनिशियली की वेलोसिटी इनिशियली किसी वेलोसिटी से मूव कर रहा है। यहाँ पे टाइम क्या होगा, t। तो यहाँ पे v zero होने के कारण ये इक्वेशन में अगर हम वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा zero is equal to u plus a t, ठीक है।
इसी का मतलब क्या होता है, u is equal to minus A T. यहाँ पे एसेलरेशन निगेटिव है, मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पे बॉडी डिसेलरेट हो रही है। यहाँ पे एसेलरेशन पॉजिटिव है, मतलब बॉडी क्या हो रही है, एसेलरेट हो रही है, रेस्ट से कुछ मोशन में आ रही है, इसलिए बॉडी एसेलरेट हो रही है। और दूसरी कंडीशन में आ, कोई तो मोशन में है फिर रेस्ट में आ रही है, मतलब क्या हो रही है, बॉडी डिसेलरेट हो रही है। तीसरी कंडीशन में क्या दिया है, initially body is moving with some velocity, after some time its velocity changes. मतलब पहले किस वेलोसिटी से मूव हो रही थी, यू, और उसके बाद सम टाइम के बाद मतलब टाइम टी के बाद उसकी वेलोसिटी वेलोसिटी क्या हो रही है, वी हो रही है। तो यहाँ पे इक्वेशन क्या होगा, v is equal to u plus A T. तो हम चलते हैं, ये सभी आपको क्लियर हो हो गए होंगे, लेकिन बहुत ही क्रिस्टल क्लियर है कब होंगे, जब हम एग्जाम्पल्स या फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसलिए मैंने equation of motion पे बहुत मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस ले लिए हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं दूसरा इक्वेशन। तो दूसरा इक्वेशन क्या है, पहले हम सभी पांचों इक्वेशन देख लेंगे और उसके बाद उस पर बहुत सारे आ, कुछ मॉडल्स देखेंगे और उसके बाद बहुत सारे एम सी क्यू सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे दूसरा इक्वेशन क्या है, s is equal to u t plus half a t square. तो यहाँ पे s क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। क्या है s, displacement. और ये इक्वेशन हम कब यूज करेंगे, it is used to find displacement when acceleration and time is given. जब हमें एक्सेलरेशन टाइम दिया गया होगा और उसी के साथ साथ उसकी इनिशियल वेलोसिटी दी गई होगी तो हम क्या फाइंड कर सकते हैं, डिस्प्लेसमेंट। तो इस कंडीशन में हम ये इक्वेशन यूज करेंगे। अब जब हम बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो उसके बाद हमें क्लियर हो जाएगा कि कब कौन सा इक्वेशन यूज करने का प्रॉब्लम का आंसर लाने के लिए। तो चलो चलते हैं थर्ड इक्वेशन की तरफ। तो थर्ड इक्वेशन क्या है, v square minus u square is equal to two a s. And ये इक्वेशन कब यूज होता है, it is used to find displacement, मतलब एस when acceleration मतलब ए एंड वेलोसिटी, वेलोसिटी मतलब क्या, ये इनिशियल वेलोसिटी u और final velocity v are given, और चेंज इन वेलोसिटी अगर गिवन है तो विथ चेंज इन वेलोसिटी कैसे, change in velocity with respect to displacement अगर दी है तो ये इक्वेशन यूजफुल होगा, ठीक है। और अब फोर्थ इक्वेशन देखते हैं, एस एन। एस एन मतलब क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट इन nth second. अगर डिस्प्लेसमेंट पाँच सेकंड के लिए हुई होगी तो पहले सेकंड में कुछ डिस्प्लेस हो गया होगा, फिर दूसरे सेकंड में कुछ डिस्प्लेस हो गया होगा और कुछ तीसरे सेकंड में डिस्प्लेस हो गया और चौथे सेकंड में। अगर हमें एग्जैक्टली पूछा कि तीसरे सेकंड में डिस्प्लेसमेंट कितनी हो गई थी, तो अब ये कैलकुलेट करने के लिए, ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो कैलकुलेट करने के लिए हम फॉर्मूला इक्वेशन क्या यूज करेंगे, S n is equal to u plus n minus one by two into a. ये इक्वेशन हम तब यूज करें, ये इक्वेशन हम उस वक्त यूज करेंगे। अब ये लास्ट इक्वेशन क्या है, S is equal to U plus V by two into T. तो अब हम जोर से देखेंगे तो ये क्या हो जाएगी, final velocity plus initial velocity by two, मतलब क्या हो गया ये ये हो गई एवरेज वेलोसिटी, ठीक है। और ये इक्वेशन हम कब यूज करेंगे, it is used to find displacement when velocity and time are given, velocity and time are given और displacement in terms of average velocity, ठीक। मतलब ये टर्म दी होगी in terms of time, average displacement in term of average velocity, ठीक है। तो यहाँ पे हम डिस्प्लेसमेंट फाइंड कर सकेंगे एवरेज वेलोसिटी के टर्म में। तो चलो चलते हैं अब कुछ पॉइंट्स की तरफ।
तो यहाँ पे हमें ये पांच इक्वेशन के ऊपर कुछ मॉडल्स दिए गए हैं। तो ये मॉडल्स मेनली क्या है कि इस इक्वेशन के ऊपर कैसे आ, किस प्रकार के क्वेश्चंस आ सकते हैं, ये बेसिक आइडिया हमें मिलने के लिए हमने मॉडल्स दिए। या तो मेनली थ्री मॉडल्स है जिसके थ्री डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन है। ये जब हम ये मॉडल्स कर लेंगे तो उसके बाद हम प्रीवियस ईयर के ten to fifteen question solve करने वाली है। तो इतने क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो रही है जो कि और कहीं भी नहीं हो रही। तो आप जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखो कि मॉडल नंबर वन में क्या दिया है। तो पहले मॉडल में v is equal to zero दिया गया है और फाइंड the stopping distance कहा गया है। तो हमें क्या पता है स्टॉपिंग डिस्टेंस का और v का लॉजिक कब आता है, जब इक्वेशन नंबर, तो इक्वेशन नंबर थ्री क्या है, v square minus u square is equal to two a s, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहा है, फाइनल वेलोसिटी मतलब ये v, ये क्या है zero minus u square is equal to two a s, और ये s क्या है, s है स्टॉपिंग डिस्टेंस, ठीक है, s क्या है स्टॉपिंग डिस्टेंस। तो यहाँ पे s हमें कैलकुलेट करना है, तो minus u square is equal to two a s और s is equal to minus u square by two a, ठीक है। तो ये हो जाएगा स्टॉपिंग डिस्टेंस, ठीक है। ये माइनस क्यों आया, क्योंकि ये है कि ए की वैल्यू निगेटिव है और ए की वैल्यू निगेटिव है, मतलब ये कैसे हो गया, s is equal to u square by two in bracket minus a. अब ये निगेटिव ये मतलब क्या हो गया, ये ये हो गया रिटार्डेशन, क्या है ये? रिटार्डेशन, इसलिए ए की वैल्यू क्या है? निगेटिव है। तो अभी हम क्या करेंगे, कुछ प्रॉब्लम्स सॉल्व करेंगे मॉडल वन के बेसिस पे। तो चलो चलते हैं प्रॉब्लम्स की तरफ। तो यहाँ पे इस प्रॉब्लम में क्या दिया गया है, a car moving with a speed of fifty kilometre per hour can be stopped by brakes after at a distance six metre. ठीक है, कार क्या कर रही है, पन्नास की फिफ्टी की स्पीड से मूव हो रही है और जब वो ब्रेक अप्लाई करती है तो सिक्स मीटर के बाद वो स्टॉप हो जाती है। अगर सेम कार है, if same car is moving at a speed of hundred kilometre, अगर सेम कार हंड्रेड किलोमीटर की स्पीड से मूव हो रही है तो उसका स्टॉपिंग डिस्टेंस क्या होगा। तो हमने अभी क्या देखा, स्टॉपिंग डिस्टेंस का formula S is equal to minus U square by two A. ठीक है, तो यहाँ पे एस वन की वैल्यू कितनी है, सिक्स मीटर। हमें कैलकुलेट क्या करना है, S two is equal to question mark. V one की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है। We to की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है। इनिशियल वैल्यू कितनी है, वेलोसिटी you one के ये है फिफ्टी और you to कितनी है, हंड्रेड। ठीक है, तो अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, स्टॉपिंग डिस्टेंस एस टू। तो हम क्या करेंगे, S one by S two इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इस फॉर्मूले के according S one by S two is equal to U one square by U two square और ये नीचे का ए ऊपर हो जाएगा two A one by two A two. अभी एक्सेलरेशन क्या होगा, गाड़ी सेम है, रास्ता सेम है, तो दोनों का भी निगेटिव एक्सेलरेशन होगा। गाड़ी स्टॉप करने के लिए जो ब्रेक अप्लाई होते हैं उसकी वजह से, तो ये कार सेम होने के कारण सेम होगा, इसी वजह से A one is equal to A two होगा और ये कैंसिल हो जाएगी। ठीक है, तो अब S one by S two is equal to U one square by U two square. U one की वैल्यू कितनी है फिफ्टी, you to की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, इनका होल स्क्वायर। एस वन की वैल्यू कितनी है सिक्स मीटर और हमें कैलकुलेट क्या करना है, एस टू की वैल्यू। ठीक है, तो six six by S two is equal to one by four, therefore S two is equal to twenty four metre. कितनी हो जाएगी स्टॉपिंग में distance, sixty twenty four metre. तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है, speed of two identical car are u and four u at a specific distance, find the ratio of respective distance in which two cars are stopped from that instant. ठीक है, ये एक कार है और ये दूसरी कार है, ये है ए, ये है बी, दोनों कार सेम है, लेकिन इसकी स्पीड कितनी है, यू है, और इसकी स्पीड कितनी है, फोर you है। तो क्या करती है, सडनली दोनों गाड़ियाँ ब्रेक अप्लाई करेंगी। ब्रेक अप्लाई करेंगे मतलब पीछे की तरफ फोर्स लगेगा ब्रेक की वजह से। अब गाड़ियाँ सेम है, रास्ता सेम है, तो पीछे लगने वाला फोर्स क्या होगा, सेम होगा। फोर्स is equal to क्या होता है, मास इंटू एसेलरेशन। तो मास तो सेम है, ठीक है, तो एसेलरेशन भी क्या होगा, सेम होगा। तो A A is equal to A B होगा, ठीक है। अब यहाँ पे इनिशियल यू ए कितना है, यू, और यू बी कितना है, फोर you. Final speed दोनों की भी क्या है, सेम है, इसलिए V A is equal to zero, V B is equal to zero, क्योंकि यहाँ रेशियो ऑफ रिस्पेक्टिव डिस्टेंसेस पूछा है हमें in which two cars are stopped, मतलब फाइनल वेलोसिटी क्या है, जीरो है। हमें पूछा क्या गया है, S A by S B. और अभी अभी हमने एक फार्मूला निकाला था स्टॉपिंग डिस्टेंस का, ठीक है, तो, तो वो फार्मूला क्या था, S is equal to U square by two A, ठीक है। तो S A by S B is equal to U A by U B square into two U A B by two A A, ठीक है। तो यहाँ पे A A is equal to A B होने के कारण ये कैंसिल हो जाएगा, S A by S B is equal to U A की वैल्यू क्या है, यू, और यू बी की वैल्यू क्या है, फोर you, ठीक है, इनका स्क्वायर, और ये S A by S B is equal to one by four का square, S A by S B is equal to one by sixteen. तो हमें क्या करना है, इन विच रेशो, तो ये रेशो क्या हो जाएगा, S A is to S B is equal to one is to sixteen. तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो कल हमने क्या देखा था, एवरेज स्पीड के भी कुछ कंसेप्ट देखी थी, तो वो आप भूल ना जाओ, इसलिए कुछ क्वेश्चंस में पिछले वाले लेक्चर के कंसेप्ट के ऊपर भी ऐड करता हूँ। तो ये सिमिलर क्वेश्चन है एवरेज स्पीड के ऊपर। तो यह चलो देखते हैं इस क्वेश्चन को तुम याद कर पाते हो या नहीं, क्योंकि यहाँ पे आने से पहले तुम पुराना लेक्चर रिवाइज करके आओ, जिसकी वजह से तुम्हें ये बहुत ही इफिशिएंटली समझ में आएगा, ठीक है। तो चलो, अब body travel certain distance, it covers one by fourth of the distance with a velocity v naught and half of the distance with two v naught and remaining one by fourth of the distance with velocity three v naught. Find the average speed. तो यहाँ पे क्या है, एक बॉडी है, ये ट्रैवल कर रही है। तो इसने क्या किया, पहला one by fourth of distance, ठीक है, तो हमने पहले ये चार टुकड़े कर लिए डिस्टेंस के, एक दो तीन चार। तो ये पहला one by fourth of distance उसने क्या किया, स्पीड we not से आ, पार किया, speed is equal to V naught, और फिर बचा हुआ हाफ डिस्टेंस की स्पीड से पार किया टू we not, और लास्ट में जो वन बाय फोर्थ बचा था वो कितनी स्पीड से पार किया, थ्री we not. तो हमें क्या पूछा गया है, तो इस बॉडी की एवरेज स्पीड क्या होगी यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड क्या होती है, total distance distance travelled by total time taken, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस सभी डिस्टेंस को क्या कंसिडर करेंगे, ये है यक्स, ठीक है, तो ये हो जाएगा यक्स बाई फोर, ये हो जाएगा यक्स बाई टू और ये हो जाएगा यक्स बाई फोर, क्योंकि ये हमने कहा था one by fourth of total distance मतलब x by four, half of total distance मतलब यक्स बाई टू और one by fourth of distance मतलब यक्स बाई फोर। तो क्या हो गया टोटल डिस्टेंस यक्स, और टाइम यहाँ पे कंसिडर करेंगे टी वन, यहाँ पे कंसिडर करेंगे टी टू और यहाँ पे कंसिडर करेंगे टी थ्री। तो हमें क्या पता है, speed speed is equal to distance upon time. तो टाइम क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो इस फॉर्मूले से हमें क्या मिलेगा, T one is equal to distance T one कितना है x by four by speed वहाँ पे कितनी है we not, T to कितना मिल जाएगा यक्स बाई टू डिस्टेंस, और यहाँ पे स्पीड कितनी है टू we not, और टी थ्री कितना मिल जाएगा डिस्टेंस बाय स्पीड, डिस्टेंस कितना है यक्स बाय फोर और स्पीड कितनी है थ्री we not, ठीक है। तो टाइम कितना होगा ये T one plus T two plus T three, ठीक है, is equal to x by T one की वैल्यू कितनी है x by four V naught plus T two की वैल्यू कितनी है x by four V naught plus x by twelve V naught, ये फोर नीचे आके यहाँ तीन से मल्टीप्लाई करेगा और ट्वेल्व हो जाएगा, ये टू टू से मल्टीप्लाई करके फोर हो जाएगा और ये फोर वन से मल्टीप्लाई करके फोर हो जाएगा। अब ये यक्स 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 और ये यक्स कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या बचेगा, one by four V naught, one by one upon four V naught plus one upon four V naught plus one upon twelve V naught. तो हम नीचे भी बेस सेम कर लेंगे, one upon three by twelve V naught plus three by twelve V naught plus one by twelve V naught. तो ये कितने हो जाएंगे, one by three plus three plus one by twelve V naught. ये ट्वेल्व we not ऊपर जाएंगे, ट्वेल्व we not, और ये नीचे थ्री प्लस थ्री सिक्स और वन सेवन हो जाएंगे। तो एवरेज स्पीड कितनी हो जाएगी, twelve V naught by seven, जो कि है बिल्कुल सही आंसर। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे क्वेश्चन की इतनी प्रैक्टिस होने वाली है जिसके बाद आपको आ, इतना आसान लगने लगेगा फिजिक्स। तो यहाँ पे एवरेज स्पीड के ऊपर और एक बहुत ही बेहतरीन सवाल हम लेके आए हैं, तो देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे एक पाथ दिया है जिसके हमें बताया है कि गिवन पाथ are जिसकी रेडियस है वन सेंटीमीटर और ये कंप्लीट रिवॉल्यूशन करने के लिए टाइम लगता है ten minute. Find the average speed for the one complete revolution on the on around on round around है a round on a round मतलब single round given path if r is equal to one centimetre. तो ये जो एवरेज स्पीड होती है, एवरेज स्पीड, तो एवरेज स्पीड क्या होती है, total distance covered upon total time taken. तो हमें टोटल टाइम तो पता है जो कि यहाँ पे दिया हुआ है टेन मिनट। तो हमें कैलकुलेट क्या करना है, टोटल डिस्टेंस कवर्ड। तो डिस्टेंस कवर्ड क्या होगा, ये आर, ये आर और ये क्या होगा, क्या होगा ये अगर आ, ऐसा देखेंगे हम तो ये हो जाएगा कंप्लीट सरकमफ्रेंस, ये हो जाएगा हाफ सरकमफ्रेंस और ये हो जाएगा हाफ का हाफ सरकमफ्रेंस। मतलब क्या हो जाएगा, सरकम आर प्लस are ये दो प्लस सरकमफ्रेंस of circle by four upon ten minute. तो यहाँ पे ये मिनट में दिया है, हाँ? तो यहाँ पे तुम मिस्टेक कर सकते हो। हमें क्या करना है, वो सेकंड में लेना है, ठीक है। तो ये आर कितना है, वन सेंटीमीटर प्लस ये आर वन सेंटीमीटर. सर्कमफ्रेंस क्या होता है, टू पाई are upon कितने, four by ten minute into sixty, मतलब एक मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं तो टेन मिनट में सिक्सटी, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, two plus three point one four pi की वैल्यू इंटू are की वैल्यू कितनी है, वन अपॉन ये नीचे बचेगा टू, ठीक है, बाय सिक्स हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू प्लस इससे इसे वन फाइव सेवन, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, one point five seven by six hundred, तो ये कितना हो जाएगा, three point five seven by six hundred, ठीक है। ये नियर अबाउट हो जाएगा three five seven by six thousand and zero zero is equal to is equal to one two three four zero point zero three five seven by six is equal to six four the thirty, तो ये हो जाएगा zero point zero zero five eight, ठीक है। तो ये हो जाएगा zero point zero zero five eight centimetre per second, ठीक है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे एक नया मॉडल हमें दिखाई दे रहा है, तो ये नया मॉडल को क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना चाहिए देखते हैं। If the two ends of the train moving with a uniform acceleration passes with a certain point with velocity u and v, find the velocity with which the middle point of the train passes at the same point. तो ये कोई ऐसा पॉइंट है जहाँ से अगर ट्रेन क्रॉस होती है तो उसका जो फर्स्ट पॉइंट है उसकी वैल्यू कितनी दी है उसने, यू दी है, और उनका जो लास्ट ये पॉइंट तक, और ये क्या कर रही है, एसेलरेट कर रही है ट्रेन, तो यहाँ पे जो वेलोसिटी होगी इस पॉइंट पे, तो ये पॉइंट जाने के बाद भी सेम वेलोसिटी नहीं होगी, तो इसकी कुछ वेलोसिटी दी है v। तो इन्होंने बताया ये वेलोसिटी फाइन पहले जो पॉइंट जाता है उसकी है u और लास्ट में जो पॉइंट जाता है उसकी है v। तो बीच में जो वेलोसिटी है इसको हम कंसिडर करते हैं v dash, तो ये क्या है ऐसा हमें पूछा गया है। ठीक है, तो चलो हमें पता है v square minus u square is equal to two a s, तो इस डिस्टेंस का हम कंसिडर करते हैं यस, तो ये भी कितना हो जाएगा यस। यहाँ पे एसेलरेशन ए होगा तो यहाँ पे भी एसेलरेशन ए ही होगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम ये इक्वेशन अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, इनिशियल वेलोसिटी होगी u और फाइनल वेलोसिटी क्या होगी v dash. ठीक है, तो इसके इस यहाँ पे इक्वेशन क्या होगा, v square minus u square is equal to two a s. तो यहाँ पे v क्या है, v dash square minus u क्या है, u square is equal to two a s. अगर यहाँ पे हम सेम बात करें तो यहाँ पे u मतलब इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी v dash, final velocity क्या होगी v, और v इसकी इसी इक्वेशन को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे तो ये क्या होगा, v square minus u square is equal to two a s. तो v की वैल्यू यहाँ पे क्या है वी ए, और माइनस you की वैल्यू क्या है v dash square square is equal to two a s. अगर हम बात करें पहले और दूसरे इक्वेशन की तो वन is equal to क्या है टू है, तो therefore therefore v dash square minus u square is equal to v square minus v dash square. ठीक है, तो v dash square यहाँ पे भी आएगा तो ये कितना हो जाएगा two v dash square is equal to v square plus u square. V dash square is equal to v square plus u square by two, ये टू इधर आ जाएगा, v dash is equal to v square plus u square by two in root, ये स्क्वायर निकल जाएगा, यहाँ पे रूट आ जाएगा। तो चलो अब ये भी मॉडल आपको समझ आ गया होगा, तो ऐसा प्रॉब्लम भी एग्जाम में आने के बाद कोई डिफ़िकल्टी नहीं आनी चाहिए सॉल्व करने के लिए। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। तो अभी हमने ऊपर जो प्रॉब्लम सॉल्व किया सिमिलर उसी टाइप का एक क्वेश्चन नीचे भी है। The body moving with a uniform acceleration at velocity of twenty metre per second and thirty metre second when passes through a point P and Q, find the velocity at midway between P and Q. तो ये कार है और बॉडी है, जब ये मूव होंगी और जब ये पॉइंट P से पास होगी तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी ट्वेंटी और जब ये Q से पास होगी तो इसकी वेलोसिटी होगी थर्टी। तो ये मिड पॉइंट है इनके बीच का, तो यहाँ पे वेलोसिटी कितनी होगी ये हमें पूछा गया, तो उसे हम क्या कंसिडर किया था, ये we dash, यहाँ पे ये क्या है we twenty, ठीक है ट्वेंटी, यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है थर्टी है। तो यहाँ पे अगर हम इन दो के बीच में कंसिडर करें तो ये हो जाएगी final velocity, final velocity is equal to v dash और इन और इनिशियल वेलोसिटी कितनी है ट्वेंटी। और यहाँ की कंसिडर करें तो यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी क्या है थर्टी और इनिशियल वेलोसिटी कितनी है <coughs> कितनी है we dash, ठीक है। तो अगर हमने इक्वेशन लगाया v square minus u square is equal to two a s, तो यहाँ पे एसेलरेशन तो दोनों तरफ सेम है, यहाँ पे भी ए ही होगा, यहाँ पे भी ए ही होगा, डिस्प्लेसमेंट तो सेम ही है, यस यस, तो यहाँ पे टू ए एस होगा और यहाँ पे v square minus u square is equal to two a s. यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी क्या है v square thirty, initial velocity कितनी है v dash square is equal to two a s. यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी कितनी है v dash square minus initial velocity twenty square is equal to two a s. Two a s two a s same है दोनों इक्वेशन में, इसी वजह से thirty square minus v dash square is equal to v dash square minus twenty square from one and two. तो थर्टी का स्क्वायर कितना होता है nine hundred minus v dash square is equal to v dash square minus four hundred. ये माइनस फोर हंड्रेड इधर आ जाएगी तो हो जाएगी thirteen hundred is equal to two v dash square. ये we dash इधर आ जाएगा, v dash square is equal to six thousand five hundred, v dash is equal to root of six five zero, ठीक है। इसी को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं root of five into one three zero is equal to root of five into five into twenty six is equal to five root twenty six, v dash is equal to, ठीक है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे और एक बेहतरीन सवाल दिया गया है, velocity of a body moving with a uniform acceleration of zero point three metre per second is changed by three metre per second in a certain time. The average velocity in the same time is thirty metre per second, then find the distance travelled by it in that time. तो कंडीशन वन क्या दी गई है, कंडीशन वन कंडीशन वन में तो यहाँ पे क्या कहा है, कंडीशन वन में एक्सेलरेशन कितना है, zero point three metre per second square, ठीक है। और चेंज इन वेलोसिटी मतलब क्या दिया गया है, final velocity v minus initial velocity u is equal to कितना है, थ्री मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो इससे हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, v minus u is equal to A t, ये हमें पता है इक्वेशन, ठीक है। तो इससे हमें क्या मिलेगा, three is equal to zero point three into t. तो यहाँ पे टाइम कितना मिलेगा हमें, टेन सेकंड, ठीक है। तो इससे हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, इससे हमें एक और इक्वेशन मिलेगा। कौन सा इक्वेशन मिलेगा, s is equal to u plus v by two into t, और यही क्या है, एवरेज वेलोसिटी, और उसी की वैल्यू हमें क्या दी गई है, थर्टी मीटर पर सेकंड। तो ये हो जाएगी थर्टी और टाइम कितना है टेन, ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड और डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगी थ्री हंड्रेड मीटर, ठीक है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे लास्ट और थर्ड मॉडल है जिसके अंदर bullets and plank, wooden plank के प्रॉब्लम आते हैं। तो क्या है, bullet moving with velocity v, कोई बुलेट अगर वेलोसिटी v से मूव हो रही होगी, ठीक है, और आगे उसके वुडन प्लैंक रखे गए होंगे, ठीक है। तो इनमें जाने के बाद वेलोसिटी बुलेट की कम हो जाएगी। तो अपने कितने अगर इसकी वेलोसिटी v है तो कितने प्लैंक्स क्रॉस करने के बाद बुलेट रुक जाएगी, ऐसे प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो उसका एक फार्मूला यूज़ करने का, bullet moving with velocity v loses its one by nth of its velocity after striking a single. अगर एक वुडन प्लैंक को क्रॉस किया तो उसकी वेलोसिटी कितनी लूज हो जाएगी, one by nth of its velocity, ठीक है। तो उसे कितने प्लैंक लगेंगे पूरी बुलेट स्टॉप होने के लिए, तो उसका क्या फार्मूला है, कितने प्लैंक लगेंगे, n by two plus one. अब देखो नीचे कैसे सवाल है उसका हम कैसे आंसर निकालेंगे। तो यहाँ पे क्या कहा गया है, if the bullet loses its one by twenty of its velocity, मतलब एन कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है।
One by nth velocity मतलब एन कितना हो जाएगा twenty, one by nth of its velocity, one by twenty of its velocity मतलब एन की वैल्यू कितनी हो गई twenty. On striking a wooden plank then find the number of such planks required to strap the stop the bucket. हमें फार्मूला क्या पता है, number of planks required is equal to n by two plus one is equal to twenty by two plus one is equal to eleven. हमें ग्यारह प्लैंक लगेंगे। तो यहाँ पे हम आज आ, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो ये हमने जो सॉल्व किए वो बहुत ही बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन थे। अब अगर आप प्रीवियस ईयर सॉल्व करने लग जाओगे तो आपको ये बहुत ही आसान लगेंगे, बहुत सारे कंसेप्ट्स क्लियर करने के बाद और मॉडल्स देखने के बाद। तो चलो पहला प्रीवियस ईयर क्या है देखते हैं। A particle starts its motion from rest under the action of constant force. If the distance covered in the first ten second is S one and that of covered in the uh, first twenty second is S two. तो <clears throat> तो हमें पता है S is equal to U T plus half A T square. तो यहाँ पे इनिशियली वो कहाँ पे है, रेस्ट पे है, तो यू कितना हो जाएगा जीरो। तो S one is equal to zero plus half A T square T one square और S two is equal to zero plus half A T two square. ठीक है, S one by S two is equal to acceleration same है क्या, with constant force, force constant है यानी कि एसेलरेशन सेम है, तो ये एसेलरेशन ये एसेलरेशन सेम होगा, तो ये one by A T one square by one by two A T two square, one by two A one by two A cancel हो जाएगा। S one by S two is equal to T one कितना है टेन सेकंड और टी टू कितना है twenty second <coughs> whole square. S one by S two is equal to one by four, therefore S one S two is equal to four S one, S two is equal to four S one, option B जो कि एकदम करेक्ट आंसर है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की तरफ। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं वो दो हज़ार आठ में आया हुआ सवाल है। यहाँ पे क्या बत, क्या बताया गया है, particle moves in a straight line with a constant acceleration. ये क्या है, कांस्टेंट है, क्वेश्चन पढ़ते समय ही जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लगे वो साइड में लिख लेनी चाहिए। It changes its velocity from, from मतलब ये क्या है, initial velocity ten metre per second to twenty metre per, to मतलब क्या, final velocity twenty metre per second, passing through a distance, through a distance मतलब ये क्या दी गई उसने, डिस्प्लेसमेंट वन थर्टी फाइव, ठीक है, metre in T seconds, time कितना है T second, then the value of T is. तो इसे देख के हमारा कौन सा फार्मूला याद आ रहा है, तो यहाँ से हम ये इक्वेशन यूज कर सकते हैं, v v square minus u square is equal to two a s, जिससे हमें ये जो कांस्टेंट है उसकी वैल्यू मिल जाएगी मिल जाएगी। We square मतलब क्या, forty four hundred minus u square मतलब क्या, hundred is equal to two into a into s कितना है वन थर्टी फाइव, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी three hundred by two into one thirty five, ठीक है। तो ये हो जाएगा one fifty three zero three nine ज़ा थ्री टेन ज़ा is equal to ten by nine. और हमें क्या कैलकुलेट करना है, टी टी टाइम। हमें क्या पता है v is equal to u plus a t, v की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, you की वैल्यू कितनी है टेन, प्लस ए की value ten by nine into T, ठीक है। तो ये टेन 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 कैंसिल हो जाएगा, two is equal to one plus T by nine, therefore T by nine is equal to ये निगेटिव माइनस हो जाएगा, टू में से वन जाएगा one, T is equal to nine second. यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की तरफ। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, the distance travel by the particle starting from the rest and moving, parting starting from rest मतलब यू कितना हो गया zero, and moves with an acceleration, acceleration कितना है four by three metre per second in the third second is, मतलब हमें क्या फॉर्म करना है एस थ्री, मतलब थर्ड सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल किया है। तो हमें क्या पता है S N is equals to S N is equal to U plus N minus one by two into A. तो हमें क्या निकालना है एस थ्री, मतलब थर्ड सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है, यू की वैल्यू कितनी है ज़ीरो, एन की value three minus one by two into acceleration की वैल्यू कितनी है four by three is equal to three Minus one by two करना होगा, इसलिए three into two by two minus one by two into four by three. अब इनको सब्सट्रैक्ट करने के लिए, बेस सेम करने के लिए तीन को ऊपर भी दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और नीचे भी दो से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो six minus one by two into four by three, ठीक है। तो ये हो जाएगा five by two into four by three, तो ये two two is equal to ten by three, ठीक है। तो कितना डिस्प्लेसमेंट करेगा, ten by three, option number A बिल्कुल सही जवाब है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर। तो यहाँ पे इस प्रीवियस ईयर में क्या दिया गया है, car moving with a speed of forty kilometre per hour, मतलब उसकी वेलोसिटी क्या है initial forty kilometre per hour, ठीक है। Can be stopped by applying brakes, मतलब क्या कर रहे हैं, ब्रेक अप्लाई करने हैं। और उसके बाद टू मीटर, मतलब ये कितनी है टू मीटर, जिसके बाद वो स्टॉप हो रही है, मतलब फाइनल वेलोसिटी कितनी हो रही है, ज़ीरो हो रही है। If the same car, मतलब condition two is moving with the speed, मतलब you to कितनी है एटी किलोमीटर पर आवर से, ठीक है। What is the minimum stopping distance, तो यहाँ पे यस कितना है पूछा गया है और फाइनल वेलोसिटी कितनी है, ज़ीरो है। तो यहाँ पे हम uh, अगर कोई दूसरा क्वेश्चन होता तो किलोमीटर आवर पर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैलकुलेट कर लेते, लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे, जिसके कारण हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या है, V square minus U square is equal to two A S, ठीक है। तो पहले इक्वेशन में क्या होगा, वी कितना है ज़ीरो, तो minus U square is equal to two A S, U one square by U two square is equal to two A S one, क्योंकि गाड़ी सेम है तो एसेलरेशन सेम होगा, two A S two, U one की वैल्यू कितनी है फोर्टी, you to की वैल्यू कितनी है eighty, square is equal to two A two A cancel हो जाएगा, एस वन की वैल्यू कितनी है two, S two, S two की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, तो one by two square is equal to two by S two, one by four is equal to two by S two, S two की वैल्यू कितनी हो जाएगी एट मीटर। ये फोर यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई करेंगे, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की तरफ। तो ये नाइनटीन नाइन्टी सेवन का प्रीवियस ईयर है। तो क्वेश्चन क्या दिया गया है, if a car at rest, car at rest मतलब यू कितना है zero, uni accelerate uniformly to speed of final speed कितनी दी है, final velocity one forty four kilometre per hour, मतलब कितनी one forty four into thousand by sixty into sixty metre per second. इसे हम क्या कर सकते हैं, Five three is equal to one forty four into five by eighteen, direct five by eighteen से भी मल्टीप्लाई करके ले सकते हैं। नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन टू ज़ा एटीन, एट और फोर्टी मीटर पर सेकंड हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद टाइम पीरियड दिया है, कितना है twenty second. If it cover a distance of, तो हमें क्या मालूम कैलकुलेट करना है, S is equal to question mark. तो हमें क्या पता है v is equal to u plus A T. V की वैल्यू कितनी है फोर्टी, you की वैल्यू कितनी है zero, plus a into time कितना है ट्वेंटी, तो ए कितना हो जाएगा forty by twenty is equal to two metre per second square, ठीक है। हमें क्या कैलकुलेट करना है, S S is equal to U T plus half A T square. U की वैल्यू कितनी है ज़ीरो, तो यू टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी ज़ीरो, ठीक है। One by two into acceleration two into T is equal to twenty into twenty, T square मतलब ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, ये कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है। और ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की तरफ। तो एक बार अच्छे से ये क्वेश्चन रीड कर लीजिए, बहुत ही बेहतरीन सवाल है जो कि नाइनटीन नाइन्टी फोर में आया था। <clears throat> A car accelerate from a rest, मतलब इनिशियली गाड़ी कहाँ पे है, रेस्ट पे है। <clears throat> Accelerate from rest at a constant rate, rate मतलब क्या दिया है, acceleration is equal to alpha for some time and after which, some time मतलब यहाँ तक, आफ्टर which it decelerate, मतलब यहाँ पे a is equal to decelerate हो रहा है, मतलब ये निगेटिव है, rate beta comes to rest, मतलब लास्ट में क्या हो रहा है, फाइनल ज़ीरो हो रही है, ठीक है। <clears throat> तो total time escaped is T, मतलब ये टोटल टाइम कितना है टी, ठीक है। Then maximum velocity acquired by the car will be, तो मैक्सिमम वेलोसिटी कार की कितनी होगी, ठीक है। तो कंसिडर करते हैं इस पॉइंट पे कार की वेलोसिटी होगी v, ठीक है, जो कि होगी मैक्सिमम वेलोसिटी, यहाँ तक बढ़ेगी और उसके बाद कम होगी, मतलब यहाँ पे कितनी होगी, मैक्सिमम होगी, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आने के लिए टाइम लगेगा टी वन, यहाँ से यहाँ तक आने के लिए टाइम लगेगा टी टू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, final velocity हो जाएगी v, initial velocity हो जाएगी ज़ीरो, यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी ज़ीरो, इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी v। ठीक है, तो हमें क्या पता है v v is equal to u plus A T. ठीक है, यहाँ पे v की वैल्यू क्या है, फाइनल वेलोसिटी क्या है v, initial velocity zero plus acceleration क्या है अल्फा, और टाइम क्या है टी वन। यहाँ पे भी सेम फार्मूला यूज करेंगे, v is equal to u plus A T. यहाँ पे फाइनल कितना है एक्सेलरेशन ज़ीरो, इनिशियल कितना है v, ठीक है, और एक्सेलरेशन कितना है, एक्सेलरेशन नहीं यार डिसेलरेशन है, इसलिए यहाँ पे इसे निगेटिव लेंगे बीटा टी टू। ठीक है, तो टी वन की वैल्यू कितनी, v is equal to alpha T one, T one की वैल्यू कितनी आ जाएगी v by alpha, T two की वैल्यू सिमिलरली कितनी है, ये यहाँ पे जाके पॉजिटिव हो जाएगा beta T two is equal to v, T two is equal to v by beta. ठीक है, तो अब हमें क्या पता है टोटल ये टाइम कितना लगेगा टी, और टी ही कितना होगा T one plus T two. ठीक है, T is equal to T one plus T two. ठीक है, तो टी वन की वैल्यू कितनी है v by alpha, T two की वैल्यू कितनी है we by beta. ठीक है, तो T is equal to v in bracket one by alpha plus one by beta. ठीक है, तो v की वैल्यू कितनी आ जाएगी maximum velocity v is equal to T into T by one upon alpha plus one upon beta. ठीक है, तो इस फॉर्मेट में नहीं है, is equal to T by beta, यहाँ से इसे बीटा से मल्टीप्लाई किया, इसे अल्फा से प्लस अल्फा, नीचे हो जाएगा अल्फा बीटा, तो ये फिर ऊपर जाएंगे, ये हो जाएगा T alpha beta by alpha plus beta. ठीक है, T alpha beta by alpha plus beta, option D बिल्कुल सही है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की तरफ। तो यहाँ पे ये नाइनटीन नाइन्टी फोर का एक क्वेश्चन दिया गया है। तो क्या बताया गया है, the velocity of train increases uniformly from u, मतलब इनिशियल वेलोसिटी कितनी है twenty kilometre per hour, to to मतलब फाइनल वेलोसिटी कितनी है sixty kilometre per hour in four hours, मतलब टाइम पीरियड क्या है four hour. The distance travelled by, मतलब हमें क्या कैलकुलेट करना है डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट भी किलोमीटर में दी गई है, इसलिए इसे कन्वर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमें क्या पता है v is equal to u plus A T, v की वैल्यू कितनी है सिक्सटी, you की वैल्यू कितनी है twenty, plus A into T की वैल्यू कितनी है फोर। ठीक है, तो forty is equal to A into four, A is equal to ten, therefore S is equal to U T plus half A T square, ठीक है। तो यू की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, तो time period four plus one by two into acceleration कितना है ten, time period four into four का स्क्वायर फोर इंटू फोर, ठीक है। तो ये हो जाएगा एटी प्लस ये टू ट्वेंटी और twenty into four eighty is equal to one sixty kilometre. Option number A बिल्कुल सही ऑप्शन है। चलो चलते हैं नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की तरफ। तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन दिया गया है, body starts from the rest, what is the ratio of distance travelled by the body during fourth and third second. जो क्वेश्चन कब आया है नाइनटीन नाइन्टी थ्री। तो हमें क्या पता है distance travelled in nth second S n is equal to u plus n minus one by two into a, ठीक है। तो अभी बॉडी सेम यूनिफॉर्म मोशन में है, traveled by the body during the fourth and the body starts from the rest, what is the ratio of the distance traveled by the body during the fourth and third second. तो यहाँ पे uh, क्या होगा, इनिशियल u तो सेम होगा, इसलिए S three by S कितना during fourth and third second, पहले फोर्थ है ना, तो ये मिस्टेक आपकी भी हो सकती है। S four by S three is equal to u plus three के four minus one by two into a by u plus four minus one by two into sorry three minus one by two into a. तो u और दोनों भी ज़ीरो है, u मतलब इनिशियली स्टार्टेड फ्रॉम रेस्ट मतलब ज़ीरो, तो ये कितना हो जाएगा eight by two minus one by two upon six by two minus one by two, ठीक है, is equal to S four by S three, therefore S four by S three is equal to seven by five, ठीक है। ये एट में सेवन चला जाएगा, सेवन बचेंगे, सिक्स में सेवन चला जाएगा, फाइव बचेंगे, और ये टू टू कैंसिल हो जाएंगे, तो S four by S three कितना आ जाएगा सेवन बाय फाइव। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट और हमारे इस लेक्चर के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे इस लास्ट क्वेश्चन में दिया गया है car is moving along a straight line straight road with a uniform acceleration, ठीक है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ मूव हो रही है। ये passes through two points P and Q, ये पॉइंट है P और ये पॉइंट है Q, separated by a distance with velocity. तो यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है थर्टी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, and forty kilometre per hour, ठीक है। The velocity of a car midway between P and Q, ये नाइनटीन एटी एट का क्वेश्चन है, सिमिलर क्वेश्चन हमने सॉल्व भी किया है। तो इसे क्या, यहाँ पे वेलोसिटी क्या कंसिडर करते हैं हम, we dash होगी। तो यहाँ से यहाँ तक का जब सवाल आता है तो फाइनल वेलोसिटी, कार इस तरह जा रही है तो फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी, फोर्टी। इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, we dash. यहाँ की बात करी जाए तो यहाँ पे फाइनल कितनी होगी, we dash, और इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, थर्टी, ठीक है। तो यहाँ दोनों भी कंडीशन में एसेलरेशन तो सेम होगा, यहाँ भी ए होगा, यहाँ भी ए होगा, डिस्प्लेसमेंट यहाँ भी एस होगी, यहाँ भी एस होगी, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट तो सेफ होगी, सेम होगी। तो इसी वजह से final velocity v minus u is equal to two a s v square, sorry v square minus u square is equal to two a s and v square minus u square is equal to two a s। तो यहाँ पे ए एस ए एस तो सेम हो गए, लेकिन वेलोसिटी में डिफरेंस होने के कारण यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी क्या है, v dash square minus initial velocity कितनी है, thirty square is equal to two a s। इसे हम देंगे इक्वेशन नंबर टू। यहाँ पे भी क्या होगा, फाइनल वेलोसिटी कितनी है, forty square minus initial velocity कितनी है, v dash square is equal to two a s। इसे हम देंगे इक्वेशन नंबर वन। और यहाँ पे लिखेंगे according to one and two, forty square minus v dash square is equal to v dash square minus thirty square. One four zero zero minus v dash square is equal to v dash square minus nine hundred. यहाँ पे होके ऐड हो जाएंगे तो हो जाएगा two five zero zero is equal to two v dash square, ठीक है। टू वन टू टू ज़ा फोर टू फाइव ज़ा zero zero, v dash square is equal to one two five zero, v dash is equal to root of one two five by <coughs> zero is equal to root of twenty five into fifty is equal to root of twenty five into twenty five into two is equal to twenty five root two, जो कि आंसर सी और जो है हमारा करेक्ट आंसर। यहाँ पे ये लेक्चर समाप्त होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।